हमारे इस खास सेग्मिंट एक्स्प्लेनर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शवानी पांडे एक्स्प्लेनर में बात एक बार फिर अंतराश्टिक खबरों की और अंतराश्टिक खबरों में आज जिक्र होगा इरान का और इरान के साथ साथ पाकिस्तान के आतंकी समूव जैश अल अदल का इरान का जिक्र किसले जरूरी है हम आपको जरूर बताएंगे लेकिन पहले आप ये वीडियो भी देखिए ये दावोस का विडियो है जो कि दावोस से आया है और दावोस में एक बैठक होनी थी जिसमें इरान के जो कारेवाहग प्रधानमंत्री हैं वो पहुँचते हैं लेकिन मीडिया उनसे सवाल करने लगती है जो हमला हुआ था इरान की ओर से कल रात यानि की मंगलवार रात को पाकिस्तान के एक आतंकी संगठन जैश अल अदल पर उसको लेकर जैसे इनसे सवाल होते हैं वो बच्चते हुए नजर आते हैं उनकी जो सेक्योटी गाड्स हैं वो मीडिया को पीछे करते हुए नजर आते हैं और वहां से वो बच्च कर निकलते हुए साफ नजर आ रहा ह इस वीडियो में, विबीते मंगलवार को इरान की ओर से, इरान की revolutionary guards की ओर से, पाकिस्तान पर हमली किये जाते हैं, और पाकिस्तान का ये जो इलाका था, ये था coupsubs का, ये अलाका ऐसा इलाका है, जहांपर ये जो सुन्नी आतंकी समू है, पाकिस्तान का जैश अलदल इसके सबसे ज़्यादा आतंकी रहते हैं और इसी वज़ा से इसको निशाना बनाया गया इसको इरान की ओर से टार्गेट किया गया उसके ड्रोन्स और मिसाइलों के जरिये और इस हमले में अब तक कहा जा रहा है कि दो बच्चे मारे गए हैं और तीन लोग घायल हुए हैं जिसके बाद अब पाकिस्तान ने इरान से अपने राज़दूद को वापस बुला लिया है बहुत सारी चीज़ें होती हुई इस बीच नजर आ रही है लेकिन अब आप ये समझें कि आखिर इरान ने ये हमला किया क्यों दरसल ये जो सुन्नी आतंकी समू है जैश अल अदल जो की सबसे जादा गर ऑपरेटिव है तो ये बलुचिस्तान की शेत्र में ही ऑपरेटिव है और कई सारे हमले अब तक इरान पर ये कर चुका है 2009 के बाद से अब तक पांच बड़े हमले इसकी ओर से किये जा चुके है और जो सबसे बड़ा एरिया इसका जो टार्गिट में रहता है इरान का वो है सिस्तान बलुचिस्तान का इलाखा इरान और पाकिस्तान आपस में एक लंबा बॉर्डर शेयर करते हैं अब भग यह 1000 किलोमीटर के आसपास का है और इसमें एक बड़ा शेतर सिस्तान बलुचिस्तान का आता है इसान बलुचिस्तान का जो प्रांथ है वो आता है इरान में और कहा जाता है कि यहाँ पर बहुत सारे इरान की सुन्नी अलपसंख्यक रहते हैं और ऐसे में ये पूरा जो इलाका है शिया प्रभुत वाला है तो शिया प्रभुत वाला इलाका होने की वज़े से बहुत सारा भेदभाव भी इन सुन्नी अलप संक्यकूं को याँ पर जहिलना पड़ता है और इनकी प्रोटेक्शन करनी पड़ती है इरान को इन पर अपना क कौन नहीं जानता और किस तरीके से हर प्रांत में पाकिस्तान अपने आतंकी समूह को बिठा कर रखा है और उसमें से एक जो शेत्र है ये है सुन्नी आतंकी समूह का जो की बलुचिस्तान का पूरा शेत्र आता है और इसका जो बॉर्डर है वो अफगानिस्तान से भी शेर होता है और इरान से भी शेर होता है और इस आतंकी hierarchy को पुरी जिम्मेदारी दी गई है, इन दोनों को उपरेट करने की, यानि कि इन दोनों जगहों पर, दोनों देशों पर, अफगानिस्तान और इरान पर हमले करने की, और कई सारे आतंकी हमले अब तक इसकी ओर से किये जा चुके हैं, पिछले महीने, यानि कि 2023 दिसंबर में एक आतंकी हमला किया गया था इसी आतंकी समू की ओर से, जो की इरान के ही सिस्तान बलुचिस्तान इलाके में हुआ था, वहाँ पर बॉर्डर पर एक पुलिस चौकी तेना थी और उसी पुलिस चौकी पर हमला कर दिया जाता है, इस आतंकी समू जैश अल अदल की ओर से, और उ इसी कारणवश यह हमला यहाँ पर हुआ है, लेकिन जैश अल अदल आखिर यह कब बना, यह कौन सा आतंकी समो है, आप इसकी डीटेल्स आप समझ लीजे, जैश अल अदल का मतलब होता है न्याय की सेना, और 2012 में इसकी स्थापना हुई थी एक सुन्नी आतंकी गुठ है, जो सबसे जादा अगर ऑपरेटिव है, तो पाकिस्तान के सीमवर्ती इलाको में, इसकी कई सारे ठिकाने वहाँ पर मौझूद हैं, जहाँ पर हमला किया गया इरान की ओर से वहाँ पर भी इसकी कई सारे आतंकी समो की ओर से बनाए गए थे, और अक्सर भिडन्थ होती रहती है इस आतंकी समो की इरान के साथ, और इसी वज़े से बदला भी कई बार इरान ले चुका है, लेकिन ये जो बदला है, ये बड़ा बदला था जिसमें कहा जा रहा है, इस हमले में दो बच्चे मारे गए हैं, और तीन लोग घायल भी हुए हैं, तो सीमावर्ती इलाकों में की सबसे ज़ादा मौझूदगी रहती है और इरान की जो ग्रे मंत्री एहमद वाहिदी हैं उन्होंने हमले के लिए जैश अल-अदल को ही उस वक्त जिम्मिदा ठेराया था जब दिसंबर 2023 में इस आतंकी समू की ओर से उसकी चौकियों पर हमले किये गए थे और अब ये कहा जा रहा है कि इसी का बदला एक तरीके से इरान यहाँ पर ले रहा है तो आप समझ गए होंगे कि आखिर इरान ने यह हमले क्यों किये लेकिन अब जिस तरीके से तनाव इरान और पाकिस्त के बीच में बन रहा है इससे आगे क्या होगा आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन के जरीर हमें जरूर बताईए